शादी के दिन हर लड़की की खूबसूरत दिखने की और सब के आकरशन का केंदर बनने की ख्वाइश होती है इस दिन सबसे अच्छा दिखने के लिए ज़्यादा मेकप की लिपाप होती नहीं करें और किसी भी तरह के तनाव से भी दूर रहने की कोशिश करें यूरो क्रोमा इंस्टिट्यूट आफ कॉसमेटोलाजी की सह संस्था पकनलिन वर्मा और साथ शेट्स बाई पुनेती युनिसिक सैलोन की सौंदरे विशेशग्य पुनीती ने इस संबंद में ये सुझाव दिये हैं दूलहन के बेहतर लुक का मुख्य मकसद पूरा लुक सिंपल रखते हुए भी बेहत खूबसूरत दिखना होता है जैसा कि भारतिये दूलहने भारी कपड़ों और गेहनों से लदी होती हैं तो ऐसे में मेकप नाचुरल रखना ही बेहतर होगा अगर आप एक परंपरागत दूलहन का लोग चाहती हैं तो सिंदूरी, लाल, कोरल रेड, गेहरे लाल और गेहरे गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाएं पेस्टल या नियूड रंगों के लिपकलर के इस्तिमाल से बचें आखों या होंट में से किसी एक को हाइलाइट करें न कि दोनों को आज कल नए ब्राइडल मेकप स्टाइल चलन में है समारों के हिसाब से होंटों को लेप ग्लोस से शाइनी लूट दें या मैट लिपस्टिक का इस्तिमाल करें गालों पर ब्लश लगाने के लिए गुलाबी, लाल और नारंगी रंग के ब्लश ज्यादतर दुलहनों की पसंद होते हैं आखों की बराउनियों को बेहतर लुक देने के लिए मसकारा बढ़या विकल्प है टिकाउ मेकप के लिए शुरुआत अपने चेहरे को अच्छी तरह से साफ करने से करें और फिर चेहरे को अच्छे से पोंच लें और यह सुनिश्चित कर लें कि चेहरे पर कहीं तेल या कोई गंदगी का निशान तो नहीं रह गया है भारतिये दुलहनों को आखों पर मेकप कराना पसंद है क्यूंकि यह उनकी लाल गहरे गुलाबी या हरे लहेंगे घागरा या भारी साडियों के उपर जनचता है तो अगर आप बिना कोई जोखिम लिए आँखों के मेकप को लेकर प्रेयोग करना चाहती हैं तो इन रंगों के परिधानों का चैयन करें पलकों पर सुनहे रे या हलके गुलाबी शेड़ वाले आई शेड़ों का इस्तिमाल करें और स्मोकी लुक के लिए बाहरी हिस्से पर थोड़ा सा चारकॉल शेड़ों का इस्तिमाल कर सकती हैं भौह के बून्स पर आप चाहें तो सिल्वर के बजाय गोल्डन आई शेडों का इस्तिमाल कर सकती हैं अगर आप मेकप आटिस्ट की मदद से तयार होने की यूजना बना रही हैं तो फिर आप उन्हें सपष्ट कर दें की आपकी जरूरत क्या है या आप कैसी दिखना दाती हैं पहले से ही उन्हें बता देने से आपको मनचाहाल उपाने में मदद मिलेगी अगर मेकप आटिस्ट नया है तो शादी समारों से पहले आप एक बार उससे मेकप कराकर जरूर देख लें ताक की बाद में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो शादी के मुके पर आप तनाव से जितना दूर रहे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा शादी की तैयारी वव्यस्ता के चलते ऐसा करना मुश्किल है लेकिन तनाव आपके चेगरे की सारी चमक चीन सकता है और आपकी खूपसूरती में कहीं न कहीं कमी नजर आएगी तनाव या परियाप नींद नहीं आने से अगर आखें सूज जाती हैं तो सूजन कम करने के लिए कैमो माइल टी बैक का प्रयोग करें क्यूंकि आम टी बैक के इस्तिमाल से त्वचा पर दाग पड़ सकता है